साथियों, आज सूरत सहर की भवेता में एक और डायमंड जुड़ गया है और डायमंड भी छोटा मोटा नहीं है, बलकि ये तो दुनिया में सर्वस्रेष्ट है इस डायमंड की चमक के आगे, दुनिया की बड़ी से बड़ी इमारतों की चमक फीकी पड़ रही है और अभी बलब भाई, लाल जी भाई, पूरी नम्रता के साथ अपनी बात बता रही थे और शायद इतने बड़े मिशन की सफलता के पीछे, उनकी ये नम्रता, सब को साथ लेने का स्वभाव इसके लिए जितनी बढ़ाई मैं इस तीम को दूँ, उतनी कम है बलब भाई ने कहा, कि मुझे पांची मिनिट मिला है लेकिन बलब भाई, आपके साथ तो कीरन जुड़ा हुआ है और कीरन में पूरे स्चुरिय को समझने का सामर्थ होता है और इसलिए आपके लिए पांच मिनिट एक बहुत बड़ी शक्ती के आप परिचे बन जाती है अब दुनिया में कोई भी कहेगा डायमंड बूर्स तो सूरत का नाम साथ आएगा भारत का नाम भी आएगा सूरत डायमंड बूर्स भारतिय डिजाइन भारतिय डिजाइनर्स भारतिय मटियल और भारतिय कंसेप्ट के सामर्थ को दिखाता है यह बिल्डिंग नए भारत के नए सामर्थ और नए संकल्प का प्रतीक है मैं सूरत डायमंड बूर्स के लिए डायमंड निर्स्ट्री को सूरत को गुजरात को पूरे देश को बधाई देता हूं मुझे कुछ हिस्सा देख रहे का आउसर मिला क्योंकि मैं नहीं चाहता है कि आप लोगों को ज्यादा इंतेजार करना पड़े लेकिन मैंने कहा इनको पुराने दोस्त है तो कुछनों कुछ बताता रहता हूं मैंने कहा कि आप जो एंवायरमेंट की दुनिया के वकील है ग्रीन बिल्डिंग क्या होता है जरा बुला करके दिखाईए दूसरा मैंने कहा पूरे देश से आर्किटेक्चर और स्ट्रक्चर और एंजिनियर के जो स्टूडन्स है उनको कहिए का आप आईए और स्टडी कीजिए कि बिल्डिंग की रचना आदोनिक रुप्म कैसे होती है और मैंने यह भी कहा कि लैंड्सकेपिंग कैसे हो पंच तत्व की कलपना क्या होती है उसको प्रदेखने के लिए भी लैंड्सकेप्ट की दुनिया में जो काम करते हैं उनको भी बुलाईए साथ्यों आज सूरत के लोगों को यहां के वापारियों कारोबारियों को दो और उपहार मिल रहे हैं आज ही सूरत एरपोर्ट के नए टर्मिनल का लोकारपन हुआ है और दूसरा बड़ा काम यह हुआ है कि अब सूरत एरपोर्ट को इंटरनेशनल एरपोर्ट का दर्जा मिल गया है सूरतियों की बर्सो पुरा निमांग आज पूरी हुई है और मुझे याद है जब मैं पहले आता था यहां तो सूरत का एरपोर्ट कभी कभी लगता है बस्टे से ज़्यादा अच्छा कि एरपोर्ट अच्छा कि बस्टे से अच्छा लगता है इतना एक जोपड़ी जैसा था आज कहां से कहां पहुँच गए यह सूरत का सामर्थ दिखाता है सूरत से दुबाई की फ्लाइट आज से शुरू हो रही है बहुत जल्द होंकों के लिए भी फ्लाइट शुरू होगी गुजरात के साथ ही और आज जब यह सूरत का एयरपोर्ट बना है तब गुजरात में अब तीन इंट्रनेस्टला एयरपोर्ट हो गए है इससे डायमंड के दावा यहां की टेक्स्टाइल इंडॉस्ट्री टूरिजम इंडॉस्ट्री एजुकेशन और स्किल सही हर सेक्टर को लाब होगा मैं शांदार टर्मिनल और इंटरनेशनल एरपोर्ट के लिए सुरत वासियों को गुजरात वासियों को बहुत-बहुत बदाई देता हूँ